हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं पाकिस्तान सुपर लीग पीएसएल 2023 के दसवें मैच के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है नेशनल स्टेडियम कराची पाकिस्तान में Quetta Gladiators और LAHORE QALANDARS के बीच में। तो इस मैच की आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको आपकी DREAM11 की टीम बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। ध्यान रखिएगा, आपको top batters four bowler last में डेमो टीम भी मिलने वाली है। तो मेक श्योर कि वीडियो को आप लोग अंत तक देखें। अगर मैच की बात की है तो ध्यान रखना, नेशनल स्टेडियम कराची का पिच बहुत ही अच्छा बैटिंग पिच होगा, जहाँ पर फास्ट बॉल फर्स्ट इनिंग में कंपेयर टू सेकंड इनिंग ज़्यादा विकेट पाते हैं और फास्ट बॉल ही इन जनरल दोनों इनिंग मिलाकर ज़्यादा विकेट यहाँ पर पाने वाले हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की बात किया तो 170 से 180 बन सकता है, मतलब कि ध्यान रखना पहले इनिंग में ज़्यादा स्कोर होने वाला है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात की है, टोटल इस ग्राउंड पर चौवन टी ट्वेंटी के मैच खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 20, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम चौंतीस मैच में जीत दर्ज की है। सोली यहाँ पर थोड़ा बहुत एडवांटेज बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को रहने वाला है। अब हम लोग बात करेंगे LAHORE QALANDARS की। इनकी बात की है, इस सीजन दो मैच खेले हैं, जिसमें एक में जीत मिली है, एक में हार। यहाँ से ओपन करने वाले मोस्ट प्रॉब्ली मिर्जा ताहिर बेग, उनके साथ ओपन करने वाले फखर जमान। मिर्जा ताहिर बेग की बात की है, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में इनका पाँच मैच में एक सौ सोलह रन तेईस करोड़ से। पीएसएल में इनका दो मैच खेले जिसमें सतहत्तर रन स्कोर के अड़तीस करोड़ से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो सत्रह, साठ, तीन, बत्तीस और पैंतालीस अच्छे फॉर्म में चल रहा है, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है मेरे हिसाब से। फखर जमान आएंगे उनके साथ। टी ट्वेंटी में इनका एक सौ छत्तीस मैच में इकतीस सौ छियासी रन इक्कीस करोड़ से। पीएसएल में इनका अट्ठावन मैच खेले हैं जिसमें अट्ठारह सौ इकहत्तर रन स्कोर किया तैंतीस करोड़ से। और रिसेंट फॉर्म की बात किया तो छप्पन, जीरो, एक सौ एक, छियासठ और पंद्रह, ये भी अच्छे फॉर्म में चल रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है मेरे हिसाब से, सही हो पाएंगे। टी ट्वेंटी में इनका इक्कीस मैच में तीन सौ तेईस रन पंद्रह की ओर से। और पीएसएल में इनके नाम दो मैच खेले जिसमें सिर्फ बीस रन स्कोर कर पाए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो सैंतीस, नौ, पंद्रह, उन्नीस और एक इतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, मेरे हिसाब से बहुत ही कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं इस मैच में। खासकर तो इस बात का ध्यान रखना है, कामरान गुलाम आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका नाम छप्पन मैच में नौ सौ इकहत्तर रन है, चौबीस करोड़ से सत्ताईस रन निकाले हैं। स्लो लेफ्ट आर्म अथवा गेंदबाजी कर सकता है, लेकिन पिछले पाँच मैचों में बॉलिंग नहीं कराया है और इसके बॉलिंग कराने चांसेस इस मैच में बहुत ही कम रहने वाले हैं। पीएसएल में इनका नाम सत्रह मैच में तीन सौ सत्ताईस रन है, इक्कीस की ओर से एक विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बानबे, एक सौ अट्ठारह not out, did not bat, तीन और तेईस थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक होने वाले नहीं है। हुसैन तलत आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका एक सौ अड़तालीस मैच में अट्ठाईस सौ उनतीस रन है, उनतीस की ओर से इक्यावन विकेट निकाले हैं। और पीएसएल में इनका पैंतालीस मैच खेले हैं, सात सौ एक रन स्कोर के इक्कीस की ओर से ग्यारह विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है इकतीस रन एक विकेट, तेरह रन एक विकेट, बीस रन एक विकेट और दो रन अच्छे फॉर्म में चल रहा है। मेरे मेरे हिसाब से आपको बॉलिंग भी करके देने वाला है, एक या दो ओवर कम से कम, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा और वह अच्छा बल्लेबाज भी है। सिकंदर रजा आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका एक सौ इकसठ मैच में सत्रह सौ इक्यावन रन है, इक्कीस की ओर से अड़तालीस निकाले हैं। राइट आर्म पर बॉलिंग करता है। पीएसएल में इनका पाँच मैच खेले, साठ रन स्कोर किया, तीन विकेट निकाल पाए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है अड़तीस रन विकेट, उन्नीस रन विकेट, अट्ठारह रन विकेट। ध्यान रखना इनको विकेट नहीं मिल रहे हैं बॉलिंग से, तो मेरे हिसाब से थोड़े बहुत कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। साथ में नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं तो इस बात का भी ध्यान रखना है। डेविड भी जाएंगे। टी ट्वेंटी में इनका तीन सौ तेरह मैच में छत्तीस सौ छियालीस रन है, चौबीस करोड़ से दो सौ पचपन विकेट निकाले हैं। पीएसएल में इनका सैंतीस मैच खेले हैं, चार सौ बानवे रन स्कोर किया, तैंतीस करोड़ से सत्ताईस विकेट निकाले हैं। बैटिंग से अच्छा प्रदर्शन किया है, लेकिन इस लेकिन इस मैच में इसके बल्लेबाजी करने के चांसेस कम रहने वाले हैं।
और पीएसएल में सैंतीस मैच में सत्ताईस विकेट लिए हैं। साथ में ध्यान रखना पिछले मैच में सिर्फ एक ओवर कराया था, तो मेरे हिसाब से कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है पंद्रह रन दो विकेट, जीरो विकेट, पाँच रन जीरो विकेट, नौ रन जीरो विकेट, एक ओवर डालकर लियाम डाउसन आएंगे। टी ट्वेंटी में क्रम दो सौ छः मैच में बाईस सौ ग्यारह रन है, अट्ठारह के ओवर से एक सौ साठ भी निकाले हैं। सोलह लेफ्ट आर्म तो गेंदबाजी करता है, बॉलिंग ऑलराउंडर है और पीएसएल में इनका तेईस मैच में आठ भी निकाल पाए हैं, तीन सौ बत्तीस रन स्कोर किया है। लेकिन बल्लेबाजी क्योंकि नीचे करने वाला है तो इसको भी बैटिंग से पॉइंट देने के चांसेस कम रहने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है सोलह नॉट आउट एक विकेट, तीन रन जीरो विकेट, जीरो विकेट, एक ओवर डालकर एक रन एक विकेट। इनका कंफर्म ही नहीं रहता कि ये चार अपने पूरे पूरे चार ओवर करने वाले हैं कि नहीं, तो इस बात का ध्यान रखना है। शाहीन अफरीदी आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका एक सौ सत्ताईस मैच में एक सौ उनतीस विकेट है। पीएसएल में इनका काम अड़तालीस मैच में छह छह विकेट है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चार विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और एक विकेट। पिछले पाँच के पाँच पंजों में विकेट मिला, मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। हैरिस रऊफ आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका एक सौ पचास मैच में एक सौ अट्ठानवे विकेट है। पीएसएल में इनका बयालीस मैच खेले अड़तालीस विकेट निकाले और रिसेंट फॉर्म की बात किया है तो एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट और एक विकेट। अच्छे फॉर्म में गेंदबाजी ये भी कर रहा है, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है मेरे हिसाब से। हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में खासकर जमान खान आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका इकतीस मैच में इकतालीस विकेट है। पीएसएल में पंद्रह मैच खेला है जिसमें बीस विकेट ले चुका है। और रिसेंट फॉर्म की बात किया है तो एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और एक विकेट। अच्छे फॉर्म में ये भी गेंदबाजी कर रहा है, ये भी थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। स्टार्टिंग को साथ डालने वाले हैं यस अफरीदी, जमान खान, डी बीज। डेथ को डालेंगे जमान खान, यश रऊफ, यस अफरीदी। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। लास्ट मिनट अपडेट्स में अगर यहाँ टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खास का पिक कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं मिर्जा ताहिर बेग, उसके साथ साथ फखर जमान को भी पिक करना है। और उसके साथ साथ बात की तो इधर से मैं पिक करने वाला हूँ हुसैन तलत को। ऑलराउंडर सेक्शन में दिया हुआ इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। मेरे हिसाब से सिकंदर रजा इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाला नहीं है। डेविड बीच भी इतने इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे। और उसके साथ साथ बात की है तो इधर से पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से शाहीन अफरीदी, हैरिस रऊफ और जमान खान को। तो ये तो बात हो गई लाहौर कलंदर्स की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी कि क्वेटा ग्लेडिएटर्स की। इनकी बात की इस सीजन तीन मैच खेले हैं जिसमें दो हार कर रहे हैं, सिर्फ एक में जीत दर्ज कर पाए हैं। यहाँ से ओपन करने वाले हैं मोस्ट प्रॉब्ली जेसन राय, उनके साथ ओपन करने वाले हैं मार्टिन गप्टिल। जेसन राय की बात किया टी ट्वेंटी में इनका चौहत्तर मैच में सोलह छिहत्तर रन चौबीस स्कोर से। पीएसएल में इनका सत्रह मैच खेले हैं, पाँच सौ सतहत्तर रन स्कोर किया छत्तीस स्कोर से। रिकॉर्ड अच्छा है, ध्यान रखना। और रिसेंट फॉर्म की बात किया तो इतना अच्छा फॉर्म नहीं है, पिछले मैच में इतना इंपॉर्टेंट पिक नहीं था भाई जैसे उन्होंने बताया था और वैसा हुआ था। और इस मैच में मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला नहीं है। मार्टिन गप्टिल आएंगे उनके साथ। टी ट्वेंटी में इनका एक सौ पंद्रह मैच में पैंतीस सौ सड़सठ रन है, तैंतीस स्कोर से। पीएसएल में इनका नौ मैच खेले हैं, दो सौ पाँच रन स्कोर के इक्कीस स्कोर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक मैच को छोड़ दिया है तो इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है। पिछले मैच में मैंने बताया था कि ये रिस्की पिक होने वाला है और वैसा ही हुआ था, जल्दी आउट हो गया था, तो कुछ ऐसा ही इस मैच में होने वाला है। बस मेक श्योर कि वीडियो को आप अंत तक देखें और टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहना है लास्ट मैच अपडेट्स के लिए। सरफराज अहमद आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका दो सौ पचपन मैच में चार हज़ार तेरह रन अट्ठाईस स्कोर से। पीएसएल में सत्तर मैच खेल चुका है, तेरह सौ उनतालीस रन स्कोर किया बीस स्कोर से। और रिसेंट फॉर्म की बात किया तो अठहत्तर, एक सौ अट्ठारह, दो पाँच और उनतालीस थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है, तो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है मेरे हिसाब से। साथ में ध्यान रखना आपको विकेट की भी पॉइंट देने वाला है। मोहम्मद नवाज आएंगे। टी ट्वेंटी में इनका दो सौ बारह मैच में तेईस सौ उनसठ रन है, इक्कीस की ओर से एक सौ तिहत्तर विकेट निकाले हैं। स्लो लेफ्ट आर्म हाथों गेंदबाजी करता है और पीएसएल में इनका चौसठ मैच में पाँच सौ निन्यानवे रन सत्रह की ओर से उनसठ विकेट निकाले हैं।
ध्यान रखना पिछले वाले मैच में नंबर चार पर बल्लेबाजी किया था, तो अगर ये नंबर चार पर बल्लेबाजी करता है, अपने पूरे पूरे चार ओवर डालता है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है मेरे हिसाब से, इस बात का ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक विकेट चौदह रन, जीरो विकेट तीन रन, एक विकेट दो रन, एक विकेट। इफ्तिखार अहमद आएंगे टी ट्वेंटी में काम छियालीस मैच में सात सौ छत्तीस रन है, सत्ताईस की ओर से सत्रह भी निकाले हैं। राइट आर्म पर बॉलिंग कर सकता है, लेकिन बॉलिंग करने के चांसेस इसके बहुत ही कम रहने वाले हैं। पीएसएल में इनका नाम पच्चीस मैच में दो सौ सत्तासी रन, अट्ठारह की ओर से चार भी निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो इक्यावन not out, चार जीरो रन, जीरो विकेट बत्तीस रन और पचास not out. ध्यान रखना थोड़ा बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है, साथ में इसके बॉलिंग का चांसेस कम रहने वाले हैं और थोड़ा बहुत नीचे भी बल्लेबाजी करने वाले हैं, तो थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं खेलना है, टीम में रखकर चलना है हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में, खासकर मेरे हिसाब से। अब्दुल बंगलजाई आएंगे टी ट्वेंटी में इनका अट्ठाईस मैच में पाँच सौ उनचास रन है बाईस करोड़ से। पीएसएल में इनका चार मैच खेले हैं, पंद्रह रन स्कोर कर पाए हैं और रिसेंट फॉर्म की बात किया है तो अट्ठारह चार एक जीरो did not bat, थोड़े अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक होने वाला नहीं है। ओडिन स्मिथ आएंगे टी ट्वेंटी में इनका तीस मैच में दो सौ सत्ताईस रन है, अट्ठारह की ओर से अट्ठाईस रन निकाले हैं। राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करता है और पीएसएल में इनका दो मैच खेलने छब्बीस रन स्कोर किया, कोई विकेट नहीं मिला है। अगर इसको विकेट मिलता है तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, इस बात का ध्यान रखना। और आपको डेथ में भी एक ओवर करके देने वाला है मेरे हिसाब से। रिसेंट फॉर्म की बात की है सात रन दो विकेट, एक नट और जीरो विकेट, पच्चीस नट और जीरो विकेट दो ओवर डालकर मोहम्मद हफीज आएंगे टी ट्वेंटी में काम तीन सौ आठ मैच में सड़सठ सौ पैंतीस रन है, छब्बीस की ओर से एक सौ सतहत्तर विकेट निकाले हैं। राइट आर्म ओवर बॉलिंग करते हैं और पीएसएल में इनका चालीस मैच खेले हैं, नौ सौ चार रन स्कोर किया, इकतीस की ओर से ग्यारह निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है बासठ रन जीरो विकेट, सात रन जीरो विकेट, अठारह रन जीरो विकेट, जीरो विकेट, एक ओवर डालकर। ध्यान रखना है बैटिंग ऑलराउंडर है और बहुत ही नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से ये भी इतने इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे। साथ में आपको बॉलिंग से करके देने वाला नहीं है, अगर करते भी हैं बॉलिंग तो सिर्फ एक या दो ओवर, तो इस बात का ध्यान रखना। क्वास अहमद आएंगे टी ट्वेंटी में काम एक सौ इक्कीस मैच में पाँच सौ बारह रन है, एक सौ अड़तीस निकाले हैं। पीएसएल में तीन मैच खेले हैं, इसमें तीन विकेट लिया है, सोलह रन भी स्कोर किया है। और रिसेंट फॉर्म की बात किया तो जीरो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट और एक विकेट, इतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे, मेरे हिसाब से कम इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। साथ में ध्यान रखना है पिच फास्ट बॉल को ज़्यादा सूट करने वाला है। नसीम शाह आएंगे पीएसएल में इनका बाईस मैच में इक्कीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है दो विकेट, एक विकेट, एक रन, जीरो विकेट, एक विकेट और एक विकेट, ये भी थोड़े बहुत कम इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। मोहम्मद हसनैन आएंगे पीएसएल में इनका इकतीस मैच में चौवालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है दो विकेट, जीरो विकेट, बाईस रन, जीरो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, अच्छी गेंदबाजी कर रहा है। पिछले मैच में इसको बहुत ही कम परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया हुआ था, जिसमें हम लोगों ने भी सेलेक्ट किया हुआ था और अच्छा रिजल्ट निकला था। इसके कारण ही स्टार्टिंग को ओवर साथ डालने वाले हैं यन शाह, यम हसनैन, यम नवाज। डेथ को ओवर डालेंगे यम नवाज, यम हसनैन, यन शाह। वो इसमें बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। लास्ट मिनट अपडेट्स में अगर यहाँ टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खास का पिक कर सकते हैं, मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं इफ्तिखार अहमद। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से ऊपर से आप जेसन राय को ट्राई कर सकते हैं और उसके साथ साथ बात की है तो इधर से सरफराज अहमद को पिक करना है, इधर से पिक करना है मेरे हिसाब से मोहम्मद नवाज को, और इधर से पिक करना है मेरे हिसाब से मैं ओडियम स्मिथ को पिक करने वाला हूं। आप चाहो तो ओडियन स्मिथ की जगह पर नीचे से नसीम शाह को पिक कर सकते हो। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से मोहम्मद हसनैन को। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की।
डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नया हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा मैं आने वाले हर मैच कवर करने वाला हूँ तो उसको नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। बात करते हैं डेमो टीम की, तो डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा यस अहमद को, बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा यब जमान, आई अहमद, यम ताहिर बेग को, ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा यम नवाज, यस तलत, ओ स्मिथ को और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा यस अफरीदी, जमान खान, हैरिस राउत और मोहम्मद हसनैन को। कैप्टन में रहने वाले हैं मोहम्मद नवाज, वाइस कैप्टन रहेंगे फखर जमान, लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइन आउट होने के बाद। तो thank you भाई, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ऑन करना मत भूलना, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। Thank you.